Hello dear students, welcome back to Organized Knowledge Channel और आज की जो वीडियो है उसमें हम डेस्कस करेंगे वरक्षीट नमबर 36, 4 क्लास 9th सामजिक विज्ञान की बच्चोए वरक्षीट है जो आपके लिए 5th October 2021 के लिए शेडिूल की गई है आज के जो वरक्षीट है बच्चो उसमें हम लोकतंत्र क्या और लोकतंत्र क्यों जो आपका चेप्टर है उसकी पुन्रा विरती करेंगे वरक्षीट शूकरने से पहले बटा प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे बल आइकन को भी प्रस कर लो ताकि आपको आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन वो समय से मिल जाए लोकतंत्र जो है वो सरकार का एक रूप है जिसमें शाषकों को जनता द्वारा चुना जाता है हमने एक कम्प्लीर चेप्टर कर लिया है उसमें हमने पढ़ा लोकतंत्र क्या है लोकतंत्र यानि लोगों के द्वारा और लोगों के लिए चुनी गई सरकार वो लोकतंत्र है और जिसमें लोग जो है वो शाशकों को चुनती हैं लोगतंत्र में अंतिम निरन लेने की शक्ती लोगों द्वारा चुने हुए प्रतिनीधियों के पास होनी चाहिए एक लोगतंत्र एक स्वतंत्र और निस्पक्ष चुनाव पर अधारित होना चाहिए जहां वर्तमान में सत्ता में बैठे लोगों के लिए हार जीत के समान आफसर हूँ तो लोकतंत्र में सोतंत्र और निस्पक्ष चुनाव होता है और कोई भी पार्टी उसमें जीत सकती है और कोई भी पार्टी जो है उसमें हार सकती है ठीक है यानि इसमें कोई जो है ऐसा एक प्रचलन नहीं होता कि जैसे हम राजतंत्र पढ़ते हैं कि राजा का बेटा राजा बनेगा लेकिन लोगतंत्र में ऐसा नहीं होता अब आपको यहाँ पर कुछ MCQs दिये गए हैं जिनकी आंसर आपको करने है फर्स्ट कोईशन है खालिस्थान को भरिये डैश सरकार का एक रूप है जिसमें साशकू को जनता के द्वारा चुना जाता है आप्शन A ताना शाही आप्शन B अभिजात तंत्र आप्शन C है राजशाही और आप्शन D है लोगतंत्र तो सही आंसर इसका हो जाएगा आप्शन D जो है आपका सही आंसर हो जाएगा लोगतंत्र नेक्स देखिए कोशन नमबर टू एक लोगतंत्र में अंतिम निरने लेने की शक्ति डैश के पास होती है तो जो लोगतंत्र है उसमें अंतिम निरने कौन लेता है सरकारी प्रमुखों के पास होती है समराटों के पास है लोगों द्वारा चुने गए लोगों के पास है या उपरोक्त में से कोई नहीं तो लोगतंत्र में अंतिम निरने लेने की शक्ति वो लोगों द्वारा चुने राइट अंसर हो जाएगा क्लियर नेक्स देखिए नेक्स्ट कोशिन नमबर थार्ड है साओधी अरब के शाशक कैसे चुने जाते हैं तो साओधी अरब में साशक चुनने के प्रकरिया क्या है option A लोगो के द्वारा option B सेना के द्वारा option C शाही परिवार में पैदा होने के कारण and option D है इनमें से कोई नहीं तो शाओधी अरब के जो साशक है वहाँ पर शाही परिवार में पैदा होने के कारण ही चुने जाते हैं तीक हैं वहाँ पर एक तरह से आप कह सकते हो राज तंत्र है clear तो C जो है इसका आंसर हो जाएगा next देखिए question number 4 है पाकिस्तान के general परवेज मुसर्रफ निम्न में से किस प्रकार के साशक थे तो पाकिस्तान के general परवेज मुसर्रफ एक राजा थे नहीं ताना शाह, लोकतांतरिक साशक और कुलीन तो ये जो है एक तरह से क्या है ये ताना शाह है जिनको हम लोकतांतरिक साशक तो बिलकुल नहीं कह सकते ताना शाह जो है वो है ठीक है तो आपका फूर्थ का अंसर B हो जाएगा clear है उसके बाद देखिए next है question number 5 निमलिखित में से क्या लोकतांतरिक व्यवस्था की महत्यपूर्ण विशेश्था विशेश्थाएं हैं तो जो लोकतांतरिक व्यवस्था होती है उसमें सवतांतरू निस्पक्ष चुनाव होता है तो बिल्कुल होता है, नियमित अंतराल पर चुनाव होते हैं, ठीक है, ये भी ठीक है, सारव भूम एक व्यस्क मतादिकार है, तो ये भी बिल्कुल ठीक है, और उपरोक्ति सभी तो इसका सही आंसर हो जाएगा, उपरोक्ति सभी, ख्लेर तो B का आपका D आंसर हो जाएगा, Q6 है, इन में से कौन सा लोकतंत्र के पक्ष में अच्छा तर्क नहीं है, जो अच्छा तर्क नहीं है वो आपको find out करना है Option A, लोकतंत्र में लोग खुद को स्वतंत्र और सामान मानते है Option B, तो लोकतंत्र में ऐसा होता है कि हम अपने आपको स्वतंत्र मानते है लोकतांत्रिक व्यवस्थाएं दूसरों की तुलना में टकराओं को ज़्यादा छित्रसुल जाती है बिल्कुल ठीक है लोकतांत्रिक सरकारे लोगों के प्रति ज़्यादा उत्तरदाई होती है लोगतांत्रिक देश दूसरों की तुलना में ज़्यादा श्मृद्ध होती है तो देखे इसमें D option जो है आपका हो जाएगा क्यांकि ऐसा जरूरी नहीं है कि लोगतांत्रिक देश दूसरों की तुलना में ज़्यादा जो है मैं स्मृद्ध हो कई वार ऐसा नहीं देखा गया है ठीक है तो यह जो है आपका डी यह अच्छा एक कह सकते हो कि comparatively अच्छा तरक नहीं है ठीक है तो डी जो है आपका इसका सही आंसर हो जाएगा clear तो यह थी students आपकी आज की worksheet I hope सभी बच्चों को यह clear है कोई भी doubt है तो आप पूछ सकते हो वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक कर दीजे शेर कर दीजे और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे so thanks for watching मिलते हैं next वीडियो में next worksheet के साथ take care bye bye